हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Easy RPSC में। इस वीडियो में हम RPSC 2nd grade teacher exam 2018 जो कि 19 फरवरी 2019 को हुआ था, उसमें Rajasthan G.K के जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उनको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि मारवाड़ म्यूरल्स के लेखक कौन है? तो मारवाड़ म्यूरल्स के लेखक है रामावतार अग्रवाल। कौन है? रामावतार अग्रवाल। मारवाड़ म्यूरल्स के लेखक है रामावतार अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रमजोल आभूषण मध्यकालीन मारवाड़ में शरीर के किस भाग से संबंधित है? तो रमजोल आभूषण है ना, वो कौन से भाग में पहना जाता था? वो पहना जाता था पैर में। कहाँ पे? पैर में। रमजोल आभूषण पहना जाता था पैर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वीराज राठौड़ द्वारा रचित पुस्तक वेली कृष्ण रुक्मिणी री किस भाषा में लिखी गई है? इसका सही आंसर है डिंगल भाषा में। कौन सी भाषा में? डिंगल भाषा में। वेली कृष्ण रुक्मिणी री कौन सी भाषा में लिखी गई है? डिंगल भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गीदड़ नृत्य का संबंध किस स्थान से है? तो गीदड़ नृत्य कहाँ पे किया जाता है? वो किया जाता है शेखावटी में। कहाँ? शेखावटी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओसिया के जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ओसिया के जैन मंदिर स्थित है जोधपुर में। कहाँ है? जोधपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दादू पंथ का साहित्य किस भाषा में संग्रहित है? तो मतलब दादू थे, उन्होंने अपना जो साहित्य वो कौन सी भाषा में लिखा था? उन्होंने लिखा था कौन सी? ढूंढाड़ी भाषा में। कौन सी? ढूंढाड़ी भाषा में लिखा था दादू ने अपना साहित्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस दुर्ग को गढ़ बीठली के नाम से भी जाना जाता है? तो गढ़ बीठली किस दुर्ग को कहा जाता है? वो कहा जाता है तारागढ़ दुर्ग को। कौन से दुर्ग को? तारागढ़ दुर्ग को गढ़ बीठली भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के क्षेत्रफल का निम्नलिखित यूरोपीय देशों में से किसके क्षेत्रफल के बराबर है? तो राजस्थान का क्षेत्रफल है ना, वो कौन से यूरोपीय देशों के क्षेत्रफल के बराबर है? तो वो है एक तो पोलैंड के क्षेत्रफल के बराबर और दूसरा नॉर्वे के क्षेत्रफल के बराबर। तो राजस्थान का क्षेत्रफल पोलैंड और नॉर्वे ये देश है, इन देशों के क्षेत्रफल के बराबर है। तो इसका आंसर होगा ए एंड डी, पोलैंड और नॉर्वे के क्षेत्रफल के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये पर्वत चोटियाँ है और प्रदेश है, उनको सुमेलित करना है, ठीक है। तो जो उत्तरी अरावली है, उत्तरी अरावली कहाँ की जो पर्वत चोटी है वो कौन सी है? उत्तरी अरावली की पर्वत चोटी है भानगढ़, मध्य अरावली की पर्वत चोटी है तारागढ़ और दक्षिण अरावली की पर्वत चोटी है ऋषिकेश। ओके, तो उत्तरी अरावली की भानगढ़, मध्य अरावली की तारागढ़, दक्षिण अरावली की ऋषिकेश पर्वत चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी नदी राजस्थान के आंतरिक प्रवाह अपवाह तंत्र से संबंधित नहीं है? तो आंतरिक अपवाह तंत्र से संबंधित नदी कौन सी नहीं है? वो है मित्री। कौन सी नदी? मित्री नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में बारहवां ज्योतिर्लिंग कहाँ पर स्थित है? तो बारहवां ज्योतिर्लिंग कहाँ है? सिवाड़ में। कहाँ है? सिवाड़। राजस्थान के सिवाड़ में स्थित है बारहवां ज्योतिर्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान है बीकानेर में। कहाँ है? बीकानेर में। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान यानी कि central institute of arid horticulture वह है बीकानेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो ये पशु है और उनकी नस्ल है उनको मैच करना है, ठीक है। तो इसमें से तो जो ऊँट, ऊँट की न, ऊँट की नस्ल कौन सी है? बीकानेरी। भेड़ की नस्ल इसमें से कौन सी है? भेड़ की नस्ल है मगरा। बकरी की नस्ल है जखराना और गाय की रस नस्ल है राठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान सरकारी डेयरी फेडरेशन लिमिटेड RCDF का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो RCDF का मुख्यालय है जयपुर में। कहाँ स्थित है? जयपुर में स्थित है RCDF का मुख्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2001 से 2011 अवधि में राजस्थान के निम्नांकित जिलों में से किसमें उच्चतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर पाई जाई है पाई गई है? मतलब जनसंख्या वृद्धि दर किसमें सबसे अधिक है? तो वो है बाड़मेर में। बाड़मेर में जनसंख्या की जो वृद्धि की दर है वो अब 2011 से 2001 से 2011 के बीच में मैक्सिमम पाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के निम्नलिखित में से किस राजस्थान में निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन 75 से 110 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है शुष्क सागवान वन। कौन से वन? शुष्क सागवान वन है ना, जो 75 से 110 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये उद्योग है और वो कहाँ पर स्थित है, ये सही सुमेलित करके दिए हुए अपन को बताना है कि कौन सा सही मैच नहीं है, ठीक है। तो सीमेंट का उद्योग कहाँ है? मोडक में, ये सही है। उर्वरक का उद्योग है गड्ढेपान में, ये भी सही है। तांबा का उद्योग कहाँ है? खेतड़ी में, ये भी सही है। लेकिन जो ग्लास का उद्योग लील लीलवानी में, ये गलत है। ग्लास का उद्योग लीलवानी में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो पर्यटन स्थल है वो कौन से ज़िले में स्थित है, उनको मैच करके लिखना है, ठीक है। तो पांडुपोल, पांडुपोल कहाँ पे स्थित है? पांडुपोल स्थित है अलवर में। जसवंत थड़ा कहाँ स्थित है? जसवंत थड़ा है जोधपुर में। लालगढ़ कहाँ स्थित है? लालगढ़ बीकानेर में है। और गागरोन का किला कहाँ है? झालावाड़ में स्थित है, ठीक है। पांडुपोल अलवर में, जसवंत थड़ा जोधपुर में, लालगढ़ है बीकानेर में और गागरोन किला है झालावाड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुर्जर प्रतिहारों की राजधानी कौन सी थी? तो गुर्जर प्रतिहारों की राजधानी थी पीलोमोलो। क्या थी? पीलोमोलो। इसको और क्या कहा जाता है? भीनमाल। गुर्जर प्रतिहारों की राजधानी थी, थी पीलोमोलो भीनमाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरकेली संस्कृत नाटक के रचयिता कौन है? तो हरकेली का जो संस्कृत का नाटक है उसके रचयिता है विग्रहराज चतुर्थ। कौन है? विग्रहराज चतुर्थ, हरकेली नाटक के रचयिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को कौन से युद्ध में पराजित किया था? तो महाराणा सांगा ने जो इब्राहिम लोदी को पराजित किया था खातौली के युद्ध में। कौन से युद्ध में? खातौली के युद्ध में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सन में अकबर ने मान सिंह को सात हजार जात व छः हजार सवाब सवार का मनसब प्रदान किया था? तो अकबर ने मान सिंह को कितने सात हजार जात और छः हजार सवार का मनसब कब प्रदान किया था? वो किया था सोलह सौ पाँच ईस्वी में। कब? सोलह सौ पाँच ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सन अठारह में बीजक पहाड़ी यानी कि बैराट में स्थित अशोक के शिलालेख को किसने खोजा था? तो अशोक के शिलालेख को खोजा था कर्नल बार्ट ने। किसने खोजा था? कर्नल बार्ट ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सम सभा की स्थापना किसने की थी? तो सम सभा की स्थापना की थी गोविंद गुरु ने। किसने की थी? गोविंद गुरु। गोविंद गुरु ने सम सभा की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना की थी माणिक्य लाल वर्मा ने। किन्होंने की थी? माणिक्य लाल वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ? मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय हुआ था पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास को। कब हुआ था? पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कौन सी महिला जेल नहीं गई थी? वो कौन सी महिला थी जो कि जेल नहीं गई? तो वो थी कालीबाई। कौन थी? कालीबाई। कालीबाई जेल नहीं गई थी। बाकी जो अंजना देवी चौधरी, नारायणी देवी वर्मा, रतन शास्त्री, ये सब महिलाएं स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जेल गई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस लोक देवता की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हो गई थी? वो कौन से लोक देवता थे जिनकी पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हुई थी? वो थे तेजाजी। तेजाजी की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शासक को हसमत वाला राजा कहा जाता था? तो वो कौन से शासक थे? मालदेव। राव मालदेव को हसमत वाला राजा भी कहा जाता था।
अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.